और बड़ी खबर आ रहे है दक्षुन गाजा से जहां पर इस वक्त बहुत भारी लड़ाई छिड़ गई है ताइम्स ओफ इसरोयल अकबार ने दावा किया कि शनिवार की दिन ही इसरेल ने इसरेल के 10 सेनिक मार दिये गए तो गाजा के अब भेद्य किले में इसरेल के सेनिक अपनी जान जोक दे रहे हैं लेकिन नेतन्याओ के लिए लड़ाई इससे भी ज्यादा बड़ी है दरसल उनको दोबारा राजनितिक समर्थन हासिल करने के लिए हमास के बड़े नेताओं को जिन्दा पकड़ना होगा और इसके लिए अब इसरेल ने अपनी डॉग यूनिट को भी तैयार कर लिया है इसरेल की एक खतरनाक यूनिट किसी भी वक्त सिन्वार्थ का पता लगा कर उसे कैद करवा सकती है शाजा सिन्वार को पकड़ेगा इसरेल का सबसे खूखार जासूस इसरेल ने हमास की सुरंग में छोड़ दी है अपनी सबसे बेतरी डॉग शुनिट हर एक डॉग के निशाने पर है हमास के आतंग इन सभी के टार्गेट पर है इसरेल का नमबर वन दुश्मन याया सिन्वार्थ ये है इसरेल की सबसे खतरनाक डॉग यूनिट के नाई ये डॉग यूनिट कमांडरों की तरह युद्ध में भाग लेती है सेना के जवानों के कंधे से कंधा मिलाकर दुश्मन के खिलाफ लटते हैं आईडिएफ के मताबर ओकेट्स यानि के नाईन यूनिट्स के डॉग से गाजा में पूरी तरह सिसक्रिये हैं वह हम इस पोर्टों का पता लगाने में इस्रैली फोर्स की मदद कर नहीं है इस्रैल की सेना ने हमास के सुरंग का एक और वीडियो जारी किया है ये वीडियो राजा के दक्षन इलाके का बताया जा रहा है सुरंग की तलाश में इस्रैल की सेन अपनी स्पेशल के नाईन डॉग यूनिट को लगा रखा है वीडियो में नजर आ रहे इस खोजी कुट्टे पर कैमरा लगा गया है और ये सुरंग में हमास के लड़ाकों की तलाश कर रहा है एक मिनट चौप वाले सेकंड के इस वीडियो में सबसे पहले देख रहा है कि इस गैल की गेल नाईन यूनिट का दॉग एक सुरंग में खुसता है सुरंग के रास्ते में एक जगह पर कुछ बोड़ियां रखी गई है ऐसा इसलिए कि अगर दुश्मन अंदर आने की बोशिश करे तो इसे पार करने में थोड़ी मुश्किल होगी और इस दोरान हमास के लड़ाके उनका मुकापला करने के लिए तैयार हो जाए डॉंग के आगे बढ़ने पर सुरंग में एक दरफ इलेक्रिक वाक्स नज़र आता है जब कि दूसरी तरफ ब्लास्ट डूफ दरवाजा लगा है इस तरह के दरवाजे सुरंगों में इस दिये लगाए जाते हैं कि हमला होने पर इसे बंद कर दिया जाए और दूसरी तरफ बैठे लोग मैं फूस रह सकती है दरवाजे के दूसरी तरफ हमास के लड़ाकों ने बाकाइदा छिपने के लिए एक जगए तयार कर रखी है सुरंग में छिपने के एक दूसरी जगए भी है वीडियो देखकर ऐसा लगता है कि या तो यहां पर हमला हुआ है या फिर हमास के लड़ाके खुद ही इस जगए को बरबाद करके जहां से निकल गए है क्योंकि शाय हमास के लड़ाकों को यह बता चल गया था कि उनके इस ठेकाने पर आई डियर की नज़र पड़ चुकी है और उनका आटाक कभी भी यहां पर हो सकता है सोरं के अंदर रहने के पूरे इंतसाम भे खाने बीने की भी पूरी सुविदा थी यह देखे सोरं के बाहर पानी की जारकंज्या रखी है पाईप के जरे पानी की सब्लाई सोरं में की गई है आपरेशन के दोरान इस्राइल पोस को एक और प्लास्ट पूर्फ दर्वाजा मिला जिसमें दुश्मनों पर गोल या बरसाने के लिए एक गोल भी है वीडियो को देख कर लगता है कि इसमें दो अर्डर्राउंट पोस है इस वक्त इस्राइल बहुत शद्द से याया सेंवार की तलाश कर रहा है इसी सिलसले में हर जगए औरबरेशन चला रहा है क्योंकि इस्राइल में होए कतले आप के लिए नितन्यावु अदेश याया सेंवार को ही दूशी मांगता है याया सिंवार अब इस्रेल के सिर्प पर चड़ गया है इसमें कोई शक्त नहीं कि घाजा की गलियों में जो युद अब तक हुआ है उस पर याया सिंवार की च्छावबरी हुई है हमास का एक एक हमला याया सिंवार की सरबरस्ती में हो रहा है ये बात इस्राइल की फोर्स बहुत अच्छी तरह जानती है। मेतन्याहो, ये कई बार गया चुके हैं कि हमास को खर्ण करने के लिए उनके एजेंडे से उन्हें कोई नहीं बिगा सकता है। वो पहले ही बता चुके हैं कि इस रैल पर हम्पला करने वालों को वो चुन शुन कर मारेंगी। हमास को जड़ से खत्म कर देंगी। मेतन्याहो को जब से पता चला है कि याया सेन्वार सुरंगों में खूंग रहा है। और बंदकों से मुलाखात करके उनसे सीधी बात कर रहा है। तब से मेतन्याहो के बेचानी बढ़ गई है। इसका मतलब साफ है कि याया सेन्वार जिन्दा है। याया सिन्वार युद्ध को कंट्रोल कर रहा है। याया सिन्वार बता रहा है कि इस्रेल का एक एक बंधक उसके पहमों मरंबर जिन्दा है। यही बात इस्रेल को बहुत परिशान कर रही है। याया सिन्वार की ओर्डर पर हमास कुछ भी कर बज़रने को दिदा है। सिन्वार की बहुत रहा स्क्रेड़िजी है जिसके आगे अब ली तक इस्रेल नाकाम ही साबिक हुआ है। साथ अक्टूबर दो हुए हमने के पार हमास के खिलाब श्रम के इस्रेल के दो मकस्त पहला है। पहला हमास के पास से करीद 200 बंद को आजाग कराना है। जिसके लिए इस्रेल को सीज़ बार करना पड़ा है। यानि उसका युड़ और बंबारी काम नहीं है। वो फेल होगा है। दूसरा मकस है इस्रेल हमास को जड़ से खत्म करना जाता है। लेकिन अभी तक इसमें इस्रेल फेल ही साबिक हुआ है। इसमें कोई शक नहीं कि याया जिनवार ही साथ अक्टूबर को हुए हमले का मास्टर माइंड है। उसी ने साजिश रजे, उसी ने डार्वे चुटूब और अब वो ही घाजा से सब कुछ कंट्रोल कर रहा है। ये बात नेतन्याहू भी अच्छी तरह से जानते हैं और उनकी सेना भी यही वज़य है कि घाजा ने स्वक्ट आईडिया फ्याया सिर्वार की तलाश में ऑपरेशन चला रही है। हाला कि इस्रेल के लिए सब कुछ अतना आसान नहीं रहने बाला। उसके पास चाहे जितने बंकर पस्टर बंब हो, चाहे जितनी भी बैतरी डॉग योनिट हो, लेकिन हमास की सुरंग भी ऐसी हैं जिसका नेट्वर्ट और जिनकी गहराई अब भी इस्रेल के लिए एक बहुत बड़ा चैलेंज बनी होई है। 18 दिसंबर को भी इस्रेल की सेना ने एक सुरंग का वीडियो जारी किया था। इस्रेल को गुसने से रोकने के लिए सुरंग में बम बारूद भी फिट किये गये थे। सुरंग के अंदर इस तरह के तमाम दर्वासे मौचूद थे जने खूला और बंद किया जा रहा था। सुरंग के अंदर भी कई गहरी रास्ते हैं जो हैरान करते हैं। वीडियो में दिखाया जा रहा है कि हमास का हमला बरदस्ता सुरंग की मिट्टी को एक खास उपकरण से रटा रहा है। हमास की सुरंग में कई छोटी जेल जैसी चीज भी मिली है जिसमें ताला भी लगाया गया है। वीडियो बहुत आशर्य जनक है। आखिर किस तरह से एक आतनपदी संगचा बहुत आसानी से सुरंग के विर्मान में लगा हुआ था। घासन ऐसी कितनी सुरंगे हैं कोई नहीं जानता। इसरेल की सेना को भी नहीं मालूम कि उनके देश को निशाना बनाने के लिए किस बड़े पैमाने पर हमास ने तयारी कर रखी है। हर बार इसरेल की सेना जब तक सुरंग की तलाश करपाती हैं तब तक हमास के लड़ाके वहां से निकल चुके होते हैं। इस बार भी यहीं दिखा है। इसरेल की सेना के हमास के जगाने पर पहुँचने से पहले ही हमास के लड़ाके इस जगा को छोड़ कर जा चुके थे। पहले भी कई बार आईगी अपने ओपरेशन के दौरा हमास की सुरंगों में रेट की हैं। हर बार उसे खाली नाथ ही रोटना पड़ा है। ना ही उस ठेकाने पर जाएगा सेनवार मिला और ना ही हमास के लड़ाके।